Gerald's Game movie की शुरुआत में हम एक मैरिड कपल को देखते हैं जिनका नाम जेसी और गेरल्ड होता है। यहाँ ये दोनों एक दूसरे से खुश नहीं थे, यानी कि एक दूसरे को टाइम नहीं दे पा रहे थे। इसलिए ये दोनों एक आइसोलेटेड लेक हाउस में घूमने के लिए जा रहे होते हैं ताकि ये एक दूसरे को समझ सकें, उनके साथ टाइम स्पेंड कर सकें। अब जब ये जा रहे होते हैं तो तभी इनके रास्ते में एक डॉग आ जाता है जो किसी मरे हुए जानवर का मांस खा रहा था। फिर ये वहां से निकलते हैं और अपनी डेस्टिनेशन पर पहुंच जाते हैं। यहाँ पहुंचने के बाद गेरल्ड वाइग्रा नाम की ड्रग लेता है जो कि काफी हार्ड ड्रग होता है। इधर जेसी उस डॉग को ताजा मांस खाने के लिए देती है। तभी गेरल्ड बाहर आता है जिसे देखकर वो डॉग डर कर वहां से भाग जाता है। इसके बाद गेरल्ड जेसी का हाथ पकड़ता है और उसे घर के अंदर ले जाने लगता है। जाते हुए वो घर के डोर को भी खुला ही छोड़ देता है। अंदर आकर जेसी अपनी नाइट ड्रेस चेंज करने लगती है। इधर गेरल्ड फिर से वाइग्रा लेता है और इसके बाद वो जेसी के पास आता है और उस ग्लास को वहीं पर रख देता है। अब यहाँ वो हर बार की तरह नहीं करना चाहता था, इसलिए वो कुछ नया ट्राई करता है। फिर वो जेसी के हाथों को उसी बेड से दोनों तरफ से बांध देता है। ये देखकर जेसी सरप्राइज हो जाती है, पर तभी गेरल्ड कहता है ये सब करते हुए तुम ऐसे रिएक्ट करना जैसे कि तुम्हारा रेप हो रहा हो। इस पर जेसी पहले तो मान जाती है, पर कुछ देर बाद अब उसे अच्छा नहीं लगता, इसलिए वो उसे ऐसा करने से मना कर देती है। जेसी की इस बात से गेरल्ड को गुस्सा आ जाता है और वो उससे कहता है अगर तुम हर बार ऐसे ही करोगी तो क्या होगा, तुम्हारी वजह से हमारे रिलेशन और भी खराब हो गई है। और तभी अचानक से गेरल्ड को हार्ट अटैक आ जाता है और वो जेसी के ऊपर गिरकर मर जाता है। इसके बाद जेसी उसे अपने ऊपर से हटाकर नीचे गिरा देती है, लेकिन यहाँ जेसी के हाथ अब भी उस बेड से दोनों तरफ से बंधे हुए थे और उसके हैंडकफ की की यानी चाबी अब भी गेरल्ड के पास ही पड़ी थी। यहाँ वो खुद को छुड़ाने की बहुत कोशिश करती है, पर काफी कोशिश करने के बाद भी वो खुद को नहीं छुड़ा पाती। अब ऐसे ही कुछ घंटे बीत जाते हैं। तभी वहां पर वो कुत्ता आता है जिसे जेसी ने घर आकर ताजा मांस खिलाया था। अब वो कुत्ता गेरल्ड की बॉडी को खाने लगता है। ये देखकर वो उससे भगाने की कोशिश करती है, लेकिन वो कुत्ता वहां से नहीं जाता और गेरल्ड की आर्म से एक हिस्सा नोचकर खा जाता है। तभी जेसी को गेरल्ड दिखाई देने लगता है जो उठकर खड़ा हो गया था, पर असल में ये सिर्फ जेसी का एक भ्रम था यानी इल्यूजन था। यहाँ गेरल्ड इन सब का जिम्मेदार उसे ही बता रहा होता है। वो जेसी से कहता है कि मैंने तुम्हारे साथ कुछ ना करते हुए भी अपने कई घंटे बर्बाद कर दिए। तभी जेसी को इमेजिनेशन में वो खुद दिखाई देती है जिसके हाथ अब बेड से खुल गए थे। फिर गेरल्ड और जेसी उसे वो बातें बताते हैं जो उसके मन में हैं, पर आज तक उसने वो बात कभी नहीं बताई। अब यहाँ पर कई घंटों से बंधे होने की वजह से उसे काफी प्यास लग रही होती है। तभी वो दोनों उसे उस बेड पर रखे पानी के गिलास को याद कराने की कोशिश करते हैं। वो कहते हैं कि अगर तुम थोड़ी और कोशिश करोगी तो तुम पानी पी सकती हो, जिससे अब जेसी को पानी मिल जाता है और वो उसे पी लेती है। इसके बाद अब उसे नींद आने लगती है, इसीलिए वो सो जाती है।
अब आधी रात में जब उसकी आंख खुलती है तो उसे वहां अंधेरे में कोई आकृति दिखाई देती है, जिसे देखकर वो बहुत ज्यादा डर जाती है और कहती है कि तुम असली नहीं हो। लेकिन तभी वो इंसान उसके पास आता है और उसे एक बैग दिखाता है जिसमें कुछ हड्डियां और रिंग्स होती हैं। पर जेसी कहती है कि तुम असली नहीं हो और ये कहकर वो अपनी आंखें बंद कर लेती है। लेकिन तभी गैरल्ड उसे बुलाता है तो वो अपनी आंखें वापस खोलती है। गैरल्ड उससे कहता है कि ये कोई तुम्हारा भ्रम नहीं है, बल्कि ये तुम्हारी मौत है जो तुम्हारा इंतजार कर रही है। तभी वो उसे माउस नाम से बुलाता है, जिससे वो काफी परेशान होने लगती है और अपने पास्ट में चली जाती है जहां वो अभी बारह साल की थी। यहाँ एक दिन जब वो अपने फादर टॉम के साथ बैठकर सनसेट देख रही होती है, तभी उसका फादर यानी पिता उसे फिजिकल होने के लिए फोर्स करता है और जब वो फिजिकल होती है तो बाद में उसका पिता सारी गलती उसी की ठहरा देता है और उससे कहता है कि अगर तुम ये बात किसी और को भी बताओगी तो वो तुम्हारी ही गलती समझेगा। अब ये सुनकर वो बहुत ज्यादा डर गई और आज तक उसने ये बात किसी को भी नहीं बताई। यहाँ वो ये सोचती है कि उसने अपने फादर के जैसे ही एक आदमी से शादी कर ली है, उसके फादर और गैरल्ड में कोई अंतर नहीं है और इन्होंने सारी गलतियों का दोष मुझे ही दिया। तभी उसकी आंखें खुल जाती हैं और गैरल्ड उससे कहता है कि वो आकृति यानी इंसान तुम्हें लेने के लिए आ रहा है जिसे तुमने अभी देखा। तभी गैरल्ड उसे उस खून के बने हुए पैरों के निशान को दिखाता है और कहता है कि ये उस आकृति के पैरों के निशान हैं। तभी जेसी को भी याद आ जाता है और वो अपने पास रखे हुए ग्लास को तोड़कर अपने हाथ को काट लेती है और उस कटे हुए हाथ से वो उस कफ को खोलने की कोशिश करती है, पर इस कोशिश में उसका हाथ काफी जख्मी हो जाता है। अब उसका एक हाथ फ्री हो चुका था। उसके बाद वो उस बैट को खींचकर उसकी के पास पहुंच जाती है और अब अपना दूसरा हाथ भी फ्री कर लेती है। लेकिन अब वो काफी कमजोर हो गई थी क्योंकि उसने दो दिनों से कुछ भी नहीं खाया था, इसलिए वो वहीं पर बेहोश हो जाती है। अब जब उसकी आंख खुलती है तब वो हॉल के एंड में उसी इंसान यानी कि आकृति को देखती है। फिर जेसी उसके पास जाती है और उसे बोलती है कि तुम बस मेरे मन का एक भ्रम यानी इल्यूजन हो। ये सुनकर वो इंसान अपने बैग को उसके आगे करता है जिसमें हड्डियां और रिंग्स होती हैं। इसके बाद जेसी अपनी वेडिंग रिंग उसके बैग में डाल देती है और वहां से भागकर अपनी कार लेकर भागने लगती है। अब कुछ दूर आने पर वो देखती है कि उसकी बैक सीट पर वही आदमी बैठा हुआ है। ये देखकर वो बहुत ज्यादा डर जाती है और तभी उसकी कार एक पेड़ से जाकर टकरा जाती है। लेकिन आसपास के लोग उसकी आवाज सुनकर वहां पर आते हैं और जेसी को बचा लेते हैं। इसके बाद अब छह महीने गुजर जाते हैं और अब जेसी ऐसे बिहेव करती है जैसे कि उसे कुछ पता ही नहीं है। और अब उसने गैरल्ड के लाइफ इंश्योरेंस से कुछ पैसे लेकर एक फाउंडेशन स्टार्ट किया है जिसमें वो उन सभी छोटे बच्चों की मदद करती है जिन्हें बचपन में उनके माता पिता फिजिकल होने के लिए फोर्स करते हैं। वो ऐसा इसीलिए करती है ताकि जैसा उसके साथ हुआ वैसा किसी और के साथ भी ना हो। लेकिन आज भी हर रात जब वो सो जाती है तब वो इंसान यानी कि डीमन उसके सामने आता है, जिसकी वजह से वो बहुत डर जाती है। लेकिन आज तक उसकी वेडिंग रिंग भी उस घर में उसे कहीं नहीं मिली।
ऐसे ही एक दिन जब वो एक न्यूज़पेपर पढ़ रही होती है तो उसमें उसे एक सीरियल किलर की न्यूज़ दिखती है, जिसमें लिखा था कि वो इंसान मरे हुए लोगों की हड्डियां और ज्वेलरी चुराता है और मेल यानी कि नर लाशों के तो फेस भी खा जाता है, यानी कि वो वही इंसान था। यहाँ हमें पता चलता है कि उसने उस घर में जेसी को नुकसान क्यों नहीं पहुंचाया और ये भी पता चलता है कि गेराल्ड का चेहरा क्यों बिगड़ गया था, यानी कि खाया हुआ था। अब जब पुलिस को ये पता चलता है तो वो उस घर में इन्वेस्टिगेशन के लिए जाते हैं, जहां पर उन्हें वही आदमी मिलता है जो एक जिंदा इंसान का कान काट रहा था। इसके बाद जेसी कोर्ट में जाती है, जहां पर उस इंसान को सजा सुनाया जा रहा था। अब जैसे ही वो इंसान जेसी को देखता है तो उससे कहता है कि तुम असली नहीं हो। वो कहता है कि जब तुम वहां से गई थी तब मैं वहीं था। इसके बाद जेसी उसे देखते हुए उसकी ओर बढ़ने लगती है, तभी उसे उसमें टॉम यानी उसका पिता और गेराल्ड दिखाई देता है। तभी वो कहती है कि तुम उनके सामने कुछ भी नहीं हो जिन्हें मैं इमेजिन करती हूँ, और ये कहकर वो वहाँ से चली जाती है। इसके बाद वो कोर्ट से बाहर निकलती है और अब उसके चेहरे पर स्माइल होती है और यहीं पर ये मूवी खत्म हो जाती है। तो दोस्तों अगर आपको ये मूवी की एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाकी मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। Till then take care, love you, bye bye.